आज क्यों रक्षा खेत्र में भारत इंटेंट इनोवेशन और इंप्लिमेंटेशन के मंत्र पर आगे बढ़ रहा है आज से आठ साल पहले तक भारत की पहचान दुनिया के सबसे बड़े डिफेंज इंपोर्टर के रुपे होती थी हम दुनिया भर से माल खरीते थे लाते थे पैसे देते रहते थे लेकिन न्यू इंडिया ने इंटेंट दिखाया इच्छा शक्ती दिखाई और मेक इंडिया आज रक्षा खेत्र की सक्से स्टोरी बन रहा है पिछले पांच वर्सों में हमारा रक्षा निर्यात हमारा डिफेंस एक्सपोर्ट आठ गुना बढ़ा है दोस्तों हम दुनिया के 75 से जादा देशों को रक्षा सामगरी और उपकरण एक्सपोर्ट कर रहे हैं निर्यात कर रहे हैं 2021-22 में भारत का डिफेंस एक्सपोर्ट 1.59 बिलियन डॉलर यानि करीब 13,000 करोड रुपियों हो चुका है और आने वाले समय में हमने इसे 5 बिलियन डॉलर यानि 40,000 करोड रुपियों तक पहुँचाने का लक्षा रखा है ये निर्यात एक्सपोर्ट केवल कुछ उपकरणों तक सिमित नहीं है केवल कुछ देशों तक सिमित नहीं है भारतियर अच्छा कंपनियां आज ग्लोबल सप्लाई चेन का महत्वपुन हिस्सा बन रही है हम ग्लोबल स्टेंडर के स्टेट अफ आर्ट उपकरणों की सप्लाई कर रहे हैं आज एक और कई देश भारत के तेजस जैसे आधुनिक फाइटर जैट में डिल्चस भी दिखा रहे हैं तो वही हमारी कंपनियां अमेरिका इसराइल और इटली जैसे देशों को भी रक्षा उपकरणों के पार्ट सप्लाई कर रही है साथ यों हर भारतियों को गर्व होता है जब वो सुनता है कि भारत में बनी ब्रह्मोस मिसाइल अपनी केटेगरी में सबसे घातक और सबसे आधुनिक मानी जाती है कई देशों के लिए ब्रह्मोस मिसाइल उनकी पसंदिदा चोईस बनकर उभरी है